और अब युधिष्ठिर महाराज कह रहे हैं, युधिष्ठिर महाराज वहाँ पर जो इकट्ठे हुए जो ब्राह्मण है तो उनसे पूछ रहे हैं, श्री राजो उवाच। तो युधिष्ठिर महाराज को फिर हम देख रहे हैं कि श्री श्री राजो, तो क्योंकि वो धर्म सुता है और युधिष्ठिर महाराज प्रश्न पूछ रहे हैं ब्राह्मणों से, श्री राजो उवाच अयि एष अपि एष। हम्म तो यहाँ पर कह रहे हैं कि अपि एष, कि ये ये जो बालक जिसका जन्म हुआ है, अपि एष वंशयान, तो इसका जिस परिवार में जो जिसका इस परिवार में जन्म हुआ है, अपि एष वंशयान राज ऋषीन पुण्य श्लोकान महात्मनः। तो यहाँ क्या कह रहे हैं कि क्या ये बालक उसी प्रकार बनेगा कि जिस जिस वंश में जम जन्मा है, तो किसी भी आ, मतलब आ, इस बालक के गुण की तुलना किससे की जा रही है, उसके वंशजों से, कि वो किस वंश से आ रहा है। और वंश में तो आ, तो जो उनके जो पूर्वज थे किस वंश में आ रहे हैं, उनके पूर्वज पांडव ही थे, तो उस वंश में और उस वंश के क्या गुण बता रहे हैं कि अपि एष वंशयान राज ऋषि, तो ऐसे वंश में कैसे राजा हुए थे? राज ऋषि, राजा तो थे पर साथ में कौन थे? ऋषि भी थे। यानी कि प्रभुपाद लिख रहे हैं the forefathers of Yudhishthira Maharaj कि पांडवों के इस कुल में they were all great saintly kings, मतलब किंग्स तो थे बट सेंटली किंग्स, राज ऋषिन। और बल्कि बहुत एक सुंदर पंक्ति लिख रहे हैं कि they were all saints on the royal throne, कि हालांकि एक राजगद्दी संभाल रहे थे, पूरे ऐश्वर्य में थे, बट सेंट्स थे वो, they were all saints on the royal throne. और इसीलिए मतलब तीन चीजें लिख रहे हैं एक्चुअली, राज ऋषिन और दूसरी चीज क्या है, पुण्य श्लोकान। पुण्य श्लोकान मतलब तो अपने नाम से ही वो पुण्यवान थे, मतलब वो पुण्यशाली भी थे, आ, मतलब वेदों के ज्ञाता थे, पुण्यवान भी थे जो कि धर्म को जानते थे। और तीसरी चीज महात्मनः, महात्मना यानी कि वास्तव में ये आत्मा के स्तर पर थे, महात्मनः, महा आत्मनः, तो वास्तव में आत्मा के स्तर पर धर्म पर वही चल सकता है जो आत्मा के स्तर पर हो, या जो आत्मा के स्तर पर है वही सही निर्णय ले सकता है। इसलिए हम देखते हैं कि भगवत गीता में सबसे पहले भगवान ने अर्जुन को आत्मा के स्तर पे आत्मा का ज्ञान दिया। दूसरे अध्याय में कम से कम चालीस श्लोक आत्मा पर हैं।
तो आ, मतलब इसलिए भगवत गीता का स्टूडेंट, हम उस दिन भी बात कर रहे थे कि भगवत गीता का स्टूडेंट को अगर कोई भी प्रश्न पूछा जाए तो उसका उत्तर कहाँ से आना चाहिए? हाँ, आत्मा के स्तर से आना चाहिए, या फिर दूसरे शब्दों में ऐसा समझ में नहीं आएगा, आपके उत्तर में आत्मा शब्द जरूर होना चाहिए, क्योंकि हमारे उत्तर, उत्तर में क्या होता है, शरीर होता है, शरीर या शरीर से संबंध होता है। बट भगवत गीता के स्तर पर कोई भी आप उत्तर देंगे तो वो सीधा आत्मा, आपको आत्मा का शब्द यूज करना पड़ेगा और उसके बाद आंसर सारे चेंज हो जाएंगे। तो, आ, तो अपि एष वंशयान राज ऋषिन पुण्य श्लोकान महात्मनः, ये, ये बालक क्या इसी प्रकार तीन गुणों में संपन्न रहेगा? इस जिस वंश में जन्म, जन्मा है, क्या ये वंश का नाम उसी तरह ऊंचा रखेगा जिस तरह इसके पूर्वज रहे हैं? अनुवर्तिता, वर्तिता यानी कि उस मार्ग पे चलेगा, अनुवर्तिता यानी कि जिस प्रकार महाजना येन गतः स पंथा, उस मार्ग पे क्या ये चलेगा कि नहीं चलेगा, अनुवर्तिता, फॉलोअर। और इसलिए आप देखिए कि आ, मतलब किसी, आ, किसी का भी, जब हम किसी की भी प्रशंसा कर रहे हैं, शास्त्र जब किसी की भी प्रशंसा कर रहे हैं तो उसको उसके पूर्वजों से जोड़ रहे हैं। मतलब ऐसा नहीं कि ये बालक कुछ अपना कुछ अलग ही करने वाला है, इसने सिर्फ वही काम करना है जो कि इसके पूर्वज करके, करते हुए आए हैं, और उसी से इसका यश बढ़ेगा। ये प्रभुपाद तात्पर्य में लिख रहे हैं, प्रभुपाद लिख रहे हैं कि, आ, प्रभुपाद लिख रहे हैं कि हम्म, Maharaj Yudhishthir was himself a replica of his ancestors, कि वो केवल, आ, रेप्लिका को कैसे बोलेंगे हिंदी में, रेप्लिका को नहीं पता, कार्बन कॉपी। जिस प्रकार, जिस प्रकार उनके पूर्वज हुए थे, बस उसी प्रकार महाराज युधिष्ठिर भी अपने पूर्वजों के समान उसी प्रकार यशस्वी थे। और यहाँ पर भी यही प्र-, यहाँ पर भी, आ, वही चीज़ आ रही है कि परीक्षित महाराज भी अपने जो पूर्वजों की तरह ही यशस्वी रहेंगे क्या। तो इसलिए, आ, यहाँ पर लिख रहे हैं कि और क्योंकि राज ऋषि, उनके पूर्वज राज ऋषि थे, पुण्यवान थे और महात्मना थे, इसीलिए लिख रहे हैं कि all members of the state, यानी कि प्रजा में जितने भी, आ, जो, जो, जो प्रजा थी वो सब प्रजा भी खुश थी क्योंकि राजा धर्मनिष्ठ था। तो राजा निर्धारित करता है कि प्रजा कैसे होगी। हम बोलते हैं ना कि आजकल करप्शन है और ये सब चीज़ें हम समाज में जो भी हमें दोष दिखते हैं तो एक्चुअली उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी है? राजा की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, क्योंकि राजा मतलब एक एक हंड्रेड परसेंट नहीं बट प्रजा की भी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। जिस प्रकार बच्चा कैसा बनेगा, ये किसकी ज़िम्मेदारी है? माता पिता की, सिंपल। तो माता पिता की ज़िम्मेदारी है कि बच्चा जो बन रहा है वो किस मार्ग पे चलेगा, ये माता पिता के ही हाथ में है सब कुछ। और क्योंकि पर आज आज हाँ, आ, जो हमारी जो प्रेजेंट सिचुएशन है उसमें बच्चे गलत दिशा में क्यों जा रहे हैं? क्यों जा रहे हैं?
अपनी मर्जी का
अपनी मर्जी, अभी तो आंसर है सरकार की वजह से।
सरकार की वजह से ही।
<laughs> सरकार, बच्चों की सरकार कौन है?
वही सारा सिस्टम लेके आ रही है सरकार ही।
बच्चों की सरकार कौन है? बच्चों के लिए तो कोई लॉज काम नहीं करते, बच्चों की एक ही सरकार है, उसके पेरेंट्स।
शिक्षा का अभाव
हाँ, इसीलिए सबसे बड़ा कारण कोई बता सकता है कि बच्चे गलत दिशा में क्यों जा रहे हैं?
हाँ संस्कार
क्योंकि माता माता पिता को कोई भी एजुकेशन नहीं है।
नहीं, प्रैक्टिकल आंसर देना पड़ेगा। हाँ ठीक है, एजुकेशन नहीं है, बट उसका वो भी किस कारण से?
तो रोकते नहीं बच्चों को।
या माता पिता के पास हो सकता है एजुकेशन हो, फिर भी क्या क्या चीज़ की कमी है?
माता पिता समय नहीं दे रहे।
हाँ, ये आंसर है। माता पिता समय ही नहीं दे पा रहे, वो बच्चे के लिए इतना पैसा इकट्ठा कर रहे हैं कि समय ही नहीं दे पा रहे, वो पैसा ही इकट्ठा कर रहे हैं। एक्चुअली माता पिता के पास समय नहीं है, इसलिए बच्चे को ट्यूशन पढ़ानी पड़ रही है, अगर आप ध्यान से सोचें, वरना माता पिता के बच्चे को नहीं पढ़ा सकते। जो पैसा बच्चा बच्चे को ट्यूशन पढ़ाने में लग रहा है, वही पैसा बचाकर आप जॉब कम कर लीजिए। नहीं, पर चार पैसे फालतू आने की वजह से बच्चा खराब हो रहा है। तो ये यहाँ पर यही है, ये ये मैसेज यही है कि राजा निर्धारित करता है कि प्रजा कैसे होगी, और माता पिता के पास पूरा अधिकार है कि बच्चों को कैसे ढाला जाए। नहीं, इसलिए बच्चे का ताड़न करने के लिए भी कहा गया, क्योंकि बच्चा, बच्चे का, <clears throat> बच्चे को सुधारने का एक तरीका होता है। बच्चा तो बच्चा ही है, बच्चे आ, आ, तो हम भी तो एक्चुअली बच्चे ही हैं, तभी तो हमें भी बोला जाता है कि शास्त्रों के माध्यम से अपने जीवन जियो। अनट्रेंड माइंड है बेसिकली, बच्चा क्या है? अनट्रेंड माइंड है। तो हम भी अगर अनट्रेंड माइंड होंगे तो हमारे डिसीजंस गलत होंगे, और इसलिए माता पिता समय नहीं दे रहे, या शास्त्रों का वो बात भी सही है कि शास्त्रों की नॉलेज ही नहीं है, और शास्त्रों की नॉलेज अब कोई ले भी नहीं रहा क्योंकि सब जॉब कर रहे हैं। और जॉब क्यों कर रहे हैं?
पैसे के लिए। <laughs> और पैसा किसके लिए कमा रहे हैं? बच्चे के लिए। और बिगड़ कौन रहा है? बच्चे। <laughs> तो फिर किसके लिए कमा रहे हैं? फिर किसके लिए कमा रहे हैं? अल्टीमेटली तो समय ही देना था। अल्टीमेटली हमें कोई मतलब इतने मोटे मोटे ग्रंथ पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं है। इतने इतने मोटे ग्रंथ पढ़ने के बाद भी तो करना वही है कि सिंपल बच्चों को समय देना है और वो समय ही नहीं दे पा रहे। तो और मतलब ऐसा नहीं कि हम मंदिर आना छोड़ दें, पता चले कि समय देने के चक्कर में <laughs> लोग निष्कर्ष भी उल्टा निकाल लेते हैं ना <laughs> कि जॉब नहीं छोड़ेंगे और मंदिर आना छोड़ देंगे।
जो मंदिर नहीं आते वो यही दिन इतना समय नहीं है।
वही तो मैं कह रहा हूँ कि हम उसमें से भी निकाल लेंगे, उसमें से भी अपने मतलब की चीज़ निकाल लेंगे।
बच्चों के पास भी समय नहीं है गेम्स के लिए, वो भी मोबाइल में बिजी है।
ये गलत है, ये तो मोबाइल किसने दिया है?
हम अपने माँ बाप
मोबाइल भी तो माता और मोबाइल दिया ही इसलिए क्योंकि पैसा ज़्यादा है। अगर माता पिता के पास पैसा ना हो तो मोबाइल कहाँ से आएगा?
नहीं वो कह रहे समय नहीं है मोबाइल में लगे रहो।
<laughs> हाँ ये उल्टा है कि माता पिता कह रहे हैं बच्चे डिस्टर्ब ना करे, ये ले पकड़ ले मोबाइल।
समय नहीं है
उल्टा, ये ये रियलिटी है। ये रियलिटी है कि पैसा बच्चों को बिगाड़ रहा है और हम ही बच्चों की सरकार हैं। और इसलिए क्योंकि राजा, इसलिए कह रहे हैं कि जैसे परीक्षित महाराज जैसे आपके वंशज थे, आप वैसे मतलब परीक्षित महाराज वैसे मतलब ये बालक वैसे बनेगा कि नहीं बनेगा? तो हम भी अगर देख लें, हमारे वंशज जैसे थे, हम वैसे बने कि नहीं बने? नहीं बने, हम तो वैसे नहीं बन रहे। हमारे जो पूर्वज थे वो तो बहुत सतोगुण में थे, और हम कहाँ हैं? हम तो कहीं और ही चल रहे हैं, हम तो तीन गुणों से भी परे, तमोगुण से भी कहीं और चले गए हैं हम तो। तो सिंपल हमारा कंपैरिजन अगर हम अपने पूर्वजों से भी करें तो हम काफ़ी हमारा पतन हुआ है। और उसका कारण सिर्फ और सिर्फ क्या है, ये जो भागती हुई ज़िंदगी है। एक जॉब एक जॉब के बाद दूसरी जॉब, दूसरी जॉब के बाद तीसरी जॉब, तीनों जॉब एक साथ हो रही हैं। आजकल एक जॉब से भी नहीं बनता, और एक जगह तीन जॉब हो रही है, फिर माता भी जॉब कर रही है। तो भगवान ने तो माँ को सबसे श्रेष्ठ कार्य दिया था, सबसे श्रेष्ठ जॉब दी थी, नहीं कि बच्चे को बड़ा करना, बच्चे को संस्कार देना, ये माता का पहला कर्तव्य है। और वो छोड़कर अगर हम बाहर जॉब करेंगे तो मतलब ठीक है, हमें ऐसा लग सकता है कि स्त्रियों की स्वतंत्रता, मतलब मतलब स्त्रियाँ तो घर पे ही खुश रह सकती है ना, मतलब बाहर जाकर कौन सी स्त्री खुश है, मतलब ये बताइए। आज की तारीख में बाहर काम करके कौन खुश है? खासकर हमें पता ही है कि <clears throat> सबकी चेतना खराब है। और वास्तव में भी देखा जाए तो एक गृहस्थ जीवन में ही व्यक्ति खुश रहता है, नहीं? मतलब गृहस्थ जीवन इतना स्ट्रांग मोटिवेशन है कि भगवान ने गृहस्थ मतलब ये मॉडल ही बना दिया, वरना तो सारे ब्रह्मचारी होते, नहीं? पर मैक्सिमम आप देखिए 99% लोग गृहस्थ हैं, क्योंकि इतना स्ट्रांग मॉडल है। और बल्कि आप देखें दूसरे देशों में, चाइना में आ, तो वहाँ पर बोलते हैं कि मतलब वहाँ पर भगवान नहीं है, वो तो कम्युनिस्ट कंट्री है, पर वहाँ पर फैमिली रिलेशंस इतने स्ट्रांग हैं कि उनका मॉरल वैल्यूज भारत से भी ज़्यादा स्ट्रांग है। अगर आप ध्यान से देखें, वहाँ पर फ्री इंटरनेट अलाउड नहीं है। मतलब जो चीज़ हम शास्त्रों से नहीं निकाल पाए वो अपने परिवार को बचाने के लिए उन्होंने अप्लाई कर दिया। और वहाँ पर जो लोग मेहनत करते हैं, आप देख लीजिए वहाँ की चीज़ और इंडिया में बनी हुई चीज़ में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। <laughs> और वहाँ के लोग काम कैसे करते हैं आपको पता है? अगर आप चाइना जापान जाएंगे तो वहाँ के लोग काम वहाँ के लोगों को अगर एक बार बोल दिया जाए वो अपना दिमाग नहीं लगाते, वो एज it is करते हैं। वो जो हम भगवत गीता समझाने में पूरा जीवन लगा देते हैं ना, वो अपना सारा काम एज it is करते हैं। अगर उनको बोला जाए ये काम ऐसे करना है, वो अपना दिमाग नहीं लगाएंगे, वो एज it is काम करते हैं। और इसलिए उनके प्रोडक्ट्स बहुत एक अलग क्वालिटी के होते हैं। एक हम वो है ना, हम जुगाड़ कर लेते हैं। <laughs> तो इसलिए जो शास्त्रों में हम ढूंढ नहीं पा रहे एक्चुअली वो अपने परिवार से निकाल लिया उन्होंने। तो उनके फैमिली रिलेशंस इतने स्ट्रांग होते हैं। एग्जैक्टली यही चीज़ें चल रही, बट उन्होंने भगवान को हटा दिया, बस ये फ़र्क है। तो इसलिए वो कहीं ना कहीं अपने मन से, और कम्युनिस्ट अगर देखें भी तो अल्टीमेटली वो भी तो एक राजा को ही तो फॉलो कर रहा है, एक कम्युनिस्ट भी तो एक अपने लीडर को ही तो फॉलो कर रहा है, तो वो भी कहीं ना कहीं धर्म तो फॉलो वो भी कर रहे हैं। ऐसा नहीं है कि उनके वहां भगवान नहीं है, वो सिर्फ नाम नहीं लेना चाहते। पर अल्टीमेटली कोई ना कहीं आप कंट्री में रूल्स एंड रेगुलेशंस तो है ना, तो वो लॉज कहाँ से आ रहे हैं? वो किसी किताब से ही तो आ रहे होंगे लॉज, बस वो नाम नहीं दे रहे। अब हमारे भी लॉज काम करें, बट हम उसका क्रेडिट भगवान को दे रहे हैं। वो क्रेडिट अपने लॉज जो भी है अपने, वो अपने सेंट्स को देते हैं। उनके भी हैं philosophers, so called philosophers, Confucius, और तो वो जो फिलोसोफर भी है वो भी तो कहीं ना कहीं से सोच ही रहा है, और फिर वो अप्लाई करते हैं तो फिर चीज़ें होती हैं। तो पॉइंट ये है कि अपने परिवार के लिए भी अगर कोई व्यक्ति जीना चाहे तो उसके लिए भी उसको शास्त्र फॉलो करने ही पड़ेंगे। आप शास्त्रों से बच नहीं सकते, आप नियमों से बच नहीं सकते। और हम अपने परिवार के बारे में भी नहीं सोच रहे एक्चुअली। तभी, तभी तो ये भागवत क्या कहती है, न ते विदु स्वार्थ गति में ही विष्णु, कि हम ये भी नहीं जानते कि हमारा स्वार्थ क्या है।
हमारा वास्तव में हमारा स्वार्थ ये हमारा शास्त्री हैं, जिससे हमारे बच्चों का बेस्ट बेनिफिट। श्रील प्रभुपाद लिख रहे हैं कि highest welfare activity for the society यही है कृष्णा कॉन्शियसनेस। <clears throat> तो इसलिए यहाँ पर लिख रहे हैं कि, इसलिए यहाँ पर लिख रहे हैं कि अंडर स्ट्रिक्ट गाइडेंस, मतलब ये देखिए बिल्कुल बिल्कुल स्पष्ट है कि under strict guidance of the great souls and spiritual injunctions, कि ऐसी महान आत्माओं और शास्त्रों के अंतर्गत जो राज ऋषि थे उनको प्रशिक्षित किया जाता था, अंडर स्ट्रिक्ट गाइडेंस। तो कहां से मार्गदर्शन आ रहा है? शास्त्रों से मार्गदर्शन आ रहा है। और ऐसे जो राज ऋषि होते थे वो ट्रेनिंग लेते थे और उसकी वजह से प्रजा खुश रहती थी। ये बिल्कुल स्पष्ट लिखा हुआ है कि अगर माता पिता ट्रेंड होंगे तो बच्चा खुश होगा। वह माता पिता को पता ही नहीं कि डिसीजन क्या लेना है, तो बच्चे को क्या ला कर देंगे? बॉक्सिंग किट। नहीं, मैंने देखा हुआ है, मैंने अपने परिवार में ही देखा हुआ है। बच्चे को बर्थडे पे गिफ्ट ला कर दिया बॉक्सिंग किट, बच्चा तो पहले ही पहले ही मारने के लिए तैयार है। अब वो दिन दूर नहीं, बच्चे को बंदूक ला कर दी जाएगी कि देखो तुम्हारे पास एक कुछ अलग चीज़ होनी चाहिए, उसको बंदूक ला कर दे देंगे या एयर गन ला कर दे देंगे जैसे पक्षियों को मारेगा। यही सब चल रहा है और क्या चल रहा है आजकल। वो नहीं है छोटे मिनी ट्रक्स ला कर दे देते हैं बच्चों को, गाड़ी है रिमोट कंट्रोल्ड गाड़ी, तो क्या है वो सब? भगवान ईश्वर भाव है वो, कि ईश्वर बनाना चाहते हैं बच्चे को। और लिख रहे हैं कि ऐसे जो राजऋषि होते थे, हम्म, तो यहाँ पर लिख रहे हैं कि this is the way, कि जीवन जीने का प्रज, प्रजा के पालन का यही तरीका है। This is the way of monarchical state. अगर वास्तव में मोनार्की क्या है? मोनार्की मतलब एक राजा होता था ना पहले, और पीढ़ी दर पीढ़ी उसके परिवार में ही राजकुमार होते थे जिनको राजगद्दी मिलती थी। तो वो वही है कि रा कि परिवार में ही वो शिक्षा चलती जा रही थी। और उसका तरीका क्या था? ट्रेनिंग। ट्रेनिंग ही वो तरीका था। और इसलिए यहां पर लिख रहे हैं कि जो राजा होता था वो पुण्यवान तो होता ही था, साथ में यहां पर लिख रहे हैं chivalrous devotee of the Lord. वो भक्त, भगवान का भक्त तो होता था, पर कैसा भक्त होता था?
निर्भय, वो समाज के बारे में वो मतलब डरपोक नहीं होता था। भगवान का भक्त कभी भी डरपोक नहीं होता है, वो धर्म पालन करने के लिए हमेशा एक स्टेप आगे ही रहता है। और इसलिए यहाँ पर लिख रहे हैं कि वो, आ, पुण्यवान तो होते था, साथ में वो निर्भय होता था, भगवान का भक्त होता था, and fear personified for the upstarts. जो, जो, जो लोग धर्म का पालन नहीं करते थे तो उनके लिए वो कौन था? साक्षात भय की मूर्ति होता था, जो राजा होता था। कि अगर कोई राज्य में धर्म का पालन नहीं करता था तो राजा उसको दंड भी देता था। और इसी प्रकार माता-पिता को बच्चे का ताड़न भी करना चाहिए अगर बच्चा नहीं सुनना, पर सही उम्र पे। अगर बड़ा बच्चा बड़ा हो गया तब वो बच्चा उस समय तो फिर उसके लिए अलग डीलिंग है, पर एटलीस्ट सात साल से कम बच्चे को तो हम मतलब सात आठ साल, वैसे तो हाँ दस ग्यारह साल तक बच्चा सुनता है, उसके बाद बच्चा सुनना <laughs> बंद कर देता है, उसके बाद कुछ नहीं, उसके बाद फिर हम अपने कर्म भोगेंगे और कुछ नहीं होगा। और इसलिए लिख रहे हैं यहाँ पर, देखिए यहाँ पर प्रभुपाद लिख रहे हैं कि इसलिए राजा का क्या कर्तव्य है, he must also leave an heir, वो अपना उत्तराधिकारी वो खुद बनाता है। माता-पिता बच्चे को खुद ढालते हैं, यही वो है। जिस प्रकार राजा अपना उत्तराधिकारी खुद चुनता है, उसी प्रकार रा-, राजा ही चुनता था ना पहले कि कौन राजा बनेगा आगे, उसी प्रकार माता-पिता ही बच्चे को ढालते हैं। यही लिख रहे हैं, इसलिए लिख रहे हैं he must, Prabhupada लिख रहे हैं he must, राजा का एक कर्तव्य है, माता-पिता का एक कर्तव्य है, he must also leave an heir apparent equally qualified, और उसको योग्य, योग्य उत्तर, उत्तराधिकारी बनाना होता है, qualified to rule over the innocent citizens. यहां पर लिखा है कि ऐसा राजा, अ, ऐसा, अ, अ, क्या बोलते हैं, क्वालिफाइड, क्वालिफाइड क्या है, योग्य, ऐसा उत्तर, उत्तराधिकारी, ऐसा, अ, राजा उसको बनाना चाहिए जो कि प्रजा पर शासन कर सके, पर कैसी प्रजा पर, जो कि एक साधारण, जो कि इनोसेंट है। और, अ, अगर हम बच्चे को सही तरीके से ढालेंगे तो हमारी प्रजा क्या है, हमारी प्रजा है क्या, हमारा क्षेत्र क्या है? क्षेत्र क्षेत्रज्ञ। हमारी प्रजा क्या है? शरीर। हाँ, शरीर और ये पांच इंद्रियां हमारी प्रजा है। तो ये प्रजा संतुष्ट रहेगी, हमारी इंद्रियां संतुष्ट रहेंगी अगर हम सही से आत्मा को सही से प्रशिक्षित करेंगे तो आप देखेगा, देखिएगा कि आपका मन संतुष्ट रहेगा। यही तरीका है। जो, जो चीज़ें हम बाहर चीज़ों में ढूंढ रहे हैं वो ट्रेनिंग से आता है। यहाँ पर ये तात्पर्य में लिख रहे हैं प्रभुपाद, और इसलिए प्रभुपाद यहाँ पर लिख रहे हैं कि हाँ, प्रभुपाद लिख रहे हैं कि आज की तारीख में राजा क्या है कि no one retires from political life unless forced to do so. कि कोई, कोई एक्चुअली आजकल हर कोई प्रजा का शोषण करना चाहता है और हम अपनी इंद्रियों से इस संसार को एंजॉय करना चाहते हैं, भोगना चाहते हैं, और बल्कि तब तक हम इंद्रियों को छोड़ते नहीं जब तक,
बस हो जाए जैसे अपनी वासना हो जाए।
हाँ हाँ, जब तक एक्चुअली शरीर जवाब ना दे जाए तब तक हम एंजॉय करना चाहते हैं कि कहीं से कोई, कोई मेरा बस वो कहीं से कुछ छूट ना जाए। यहाँ पर यही लिख रहे हैं कि no one retires from political life unless forced to do so, कि हम भी अपने इंद्रियों को हम त्यागना नहीं चाहते। How can such a low grade man do good to the people. और इस तरह अगर कोई व्यक्ति समाज का या अपने शरीर का शोषण करेगा तो शरीर को कैसे संभाल सकता है। हम अपने शरीर का हमने शोषण किया है इसलिए हम सब बीमार हैं, तो इसलिए यहाँ पर ये लिख रहे हैं। और फिर ब्राह्मणों ने, ब्राह्मणों ने, ब्राह्मणा ऊंचू, तो ब्राह्मणों ने उत्तर दिया, हम्म, तो ब्राह्मणों ने उत्तर दिया, पार्थ प्रजा अविता, पार्थ प्रजा अविता साक्षात इक्ष्वाकुर एव मानवः ब्रह्मणे, ब्रह्मणः सत्यसंधश्च रामो दशरथ, रामो दशरथ, रामो दशरथिः यथा। तो ब्राह्मणों ने भी उत्तर दिया कि ज-, जैसे युधिष्ठिर महाराज ने पूछा कि बालक क्या अपने पूर्वजों की तरह यशस्वी होगा, तो ब्राह्मण कह रहे हैं कि, कि, अ, कि हे पृथापुत्र, कि ये कैसे होगा? प्रजा अविता, कि, कि जो प्रजा है, प्रजा, प्रजा का ये पालन करता होगा। तो प्रजा, प्रजा कौन है? आ, वैसे हम देखते हैं कि राजा की प्रजा कौन होती है?
सामान्य लोग।
पब्लिक पब्लिक
पब्लिक <laughs> और प्रजा। हमने डिस्कस किया हुआ ये पॉइंट।
सब इंद्रियाँ
नहीं, राजा की, अभी हम बाहर हैं।
राजा का परिवार है।
राजा का परिवार, सामान्य लोग और
जीव जंतु सब।
हाँ सारे जीव जंतु।
जीव जंतु पशु।
जो जैसे हम देखते हैं यहाँ पर श्रील प्रभुपाद भी लिख रहे हैं, श्रीमद् भागवतम में भी आ रहा है कि जब परीक्षित महाराज के बारे में ही आ रहा है कि परीक्षित महाराज जब महाभारत के युद्ध के बाद जब परीक्षित महाराज अपने राज्य के भ्रमण में निकले तो उन्होंने देखा कि एक आ, कली के रूप में एक राजा आ, एक एक गाय को तो उसकी आ, तो एक्चुअली उसको मार रहा है। और तुरंत परीक्षित महाराज ने आ, जो कली के रूप में उस राजा था तो उसको बंदी बना लिया। और परीक्षित महाराज ने पूछा कि मेरे राज्य में तुम कौन हो कि तुम्हें किसने अधिकार दिया कि इस पशु पर तुम अत्याचार करो। तो यानी कि राजा का कर्तव्य था कि पशु की भी वो रक्षा करे। और हम देखते भी हैं कि भगवान भगवान भी एक्चुअली खुश होते हैं ना कि नमो ब्राह्मण देवाय गो ब्राह्मण हिताय च, कि भगवान भी खुश होते हैं एक्चुअली ग्रो गो जो गौ माता है या, या यानी कि जो बाकी पशु हैं, गौ ब्राह्मण हिताय च, वास्तव में भगवान भी सारे पशु पक्षी सारे जीव जंतुओं का और स्पेशली ब्राह्मणों का कल्याण चाहते हैं, क्योंकि ब्राह्मण ही यानी कि जो विद्वान होते हैं वो धर्म की रक्षा करना जानते हैं। तो इसलिए यहाँ पर लिख रहे हैं कि इसलिए प्रजा, प्रजा का वो पालक, पालन, आ, पालक, आ, क्या है, पालन करता बनेगा। ये लिख रहे हैं ब्राह्मण कह रहे हैं कि ये परीक्षित महाराज मतलब ये जो बालक है ये बड़ा होकर ये अपनी वास्तव में ये अपने प्रजा के बारे में सोचेगा और यानी कि सारे जीव जंतुओं के बारे में सोचेगा। और वही चीज़ अगर हम अपने क्षेत्र पर अप्लाई करें तो हम अपनी इंद्रियों के बारे में भी अगर आप सोचें, मतलब हमें खुद पे अप्लाई करें तो कैसे होगा? इंद्रियों के बारे में सोचना क्या होता है?
जो है ना।
हमारी प्रजा जैसे इंद्रिय, हम हमने डिस्कस किया, हमारी प्रजा क्या है?
इंद्रियाँ मिल लेना इतना
हमारी प्रजा एक तो फैमिली है, है ना? फैमिली के बारे में तो हमें सोचना ही है। अगर आपका खुद भी कंट्रोल रहेगा, अगर आपका खुद मन संतुष्ट रहेगा तो आप परिवार को भी खुश रख सकते हैं। ये भी एक मैसेज है, नहीं? अगर हम ही डिस्टर्ब चलेंगे तो फिर परिवार कैसे खुश रहेगा? घर में आएंगे, लड़ाइयाँ हो रही हैं, तो ऐसा नहीं होगा। आप संतुष्ट होंगे तो पूरा जगत आपको संतुष्ट नजर आएगा। अगर हम ही संतुष्ट नहीं होंगे तो फिर परिवार भी संतुष्ट नहीं होगा। आप अपने आचरण से क्या सिखाएंगे, है ना? और, और अगर हम पास में आ जाएं तो हम अपनी, हमारा क्षेत्र क्या है, एक्चुअली परिवार भी हमारी मदद करने के लिए, क्योंकि अल्टीमेटली आपको अपने ऊपर काम करना है। परिवार तो सिर्फ दिखा रहा है कि हम अनकंट्रोल्ड हैं। जिस प्रकार हमारी इंद्रियां हमें दिखाती हैं कि हम अनकंट्रोल्ड हैं। आप मार्केट में निकलेंगे, अगर आपको कोई चीज वस्तु खींच रही है तो आपको पता चल जाएगा कि अभी आपकी इंद्रियां अनकंट्रोल्ड है। वैसे नहीं पता चलता, आप बाहर निकलेंगे तभी तो पता चलता है। जब आप कोई काम करेंगे, आप, आपका, जब आप चैंटिंग कर रहे हैं, आपका मन ही नहीं लग रहा, तो आपको पता चल रहा है भगवान आपको दिखा रहे हैं कि अभी मन अनकंट्रोल्ड है। तो प्रजा को संतुष्ट करने का क्या मतलब है? इंद्रियों को संतुष्ट करना। और इंद्रियों को संतुष्ट करने का क्या मतलब है? इंद्रियों को रिस्पेक्ट देना। इंद्रियों को रिस्पेक्ट देना। हम अपने इंद्रियों को भी रिस्पेक्ट देते हैं। जिस प्रकार शरीर को रिस्पेक्ट दी जाती है ना, शरीर को रिस्पेक्ट देना इंद्रियों को रिस्पेक्ट देना ही है। तो आपको पता है कि कोई भी, आ, जैसे, जैसे हम, अगर आप, आ, जैसे अंधेरे में पढ़ेंगे तो आंखें खराब, खराब हो जाती है ना, चश्मा लग जाता है ना अगर अंधेरे में पढ़ेंगे तो। तो हम अपनी इंद्रियों को रिस्पेक्ट नहीं देते तो फिर हमारी आंखें खराब हो जाती हैं। इसी प्रकार अगर आपको ध्यान से अगर आप सोचेंगे तो जितना हम अपने, हम अपनी इंद्रियों को रिस्पेक्ट दे रहे हैं उतने हम एक्चुअली हमारी इंद्रियां हमारे साथ में रहेंगी। वो पता नहीं कैसे समझ में आएगा, बट वो मतलब जितना हम सेंसिटिव हो जाएंगे, जितना हम संवेदनशील हो जाएंगे, उतनी आपकी इंद्रियां स्ट्रांग होती जाएंगी। ऐसे नहीं होता, हेल्दी हो जाएंगे और स्ट्रांग भी हो जाएंगे।
ये
मतलब आ, अगर आप जैसे बहुत ज़्यादा सेंट यूज़ करें ना तो आपको खुशबू आनी बंद हो जाती है एक समय। <laughs> और अगर, अगर आप बिल्कुल ही नेचुरल चीज़ें यूज़ करेंगे तो आपको दूर से भी एक हल्की सी भीनी भीनी खुशबू भी आप पहचान सकते हैं। जैसे मिट्टी की खुशबू आपको आएगी। जो लोग सेंट यूज़ करते हैं उनको मिट्टी की खुशबू कभी नहीं आएगी। उनको बारिश में जब बूंदें पड़ती हैं तो मिट्टी की खुशबू कभी नहीं आ सकती, क्योंकि उन्होंने अपनी इंद्रियों को इतना स्ट्रांग बना लिया है कि छोटी-छोटी भीनी भीनी खुशबू उनको कभी नहीं आ सकती। इसी प्रकार जो लोग एसी में रहते हैं, जो लोग पंखे, पंखे के आगे बैठे रहते हैं, उनको कभी शीतल हवा महसूस ही नहीं हो सकती, नहीं होती ना उनको। और अगर आप पंखा बंद कर दें तो आपको हवा का हल्का सा झोंका भी आपको छूकर निकलेगा, आपको पता चल जाएगा।
तो ये क्या, ये अपने इंद्रियों को आप रिस्पेक्ट दे रहे हैं। और फिर आपको धीरे धीरे समझ में आएगा कि ये चिड़िया भी बोल रही हैं अभी। <laughs> मतलब सुबह के टाइम यही है ना, हम अपनी इंद्रियों को रिस्पेक्ट देने तो चिड़ियों की आवाज़ भी सुनाई दे रही है, हवा भी कुछ कह रही है, भंवरे भी कुछ कह रहे हैं, ऐसे वृंदावन यही तो है कि आप आ, नेचर से कनेक्ट हो जाइए और ये देखिए कि भगवान हमें क्या मैसेज दे रहे हैं। तो वास्तव में प्रजा का पालन, प्रजा का पालन का काफ़ी गहरा अर्थ है। तो, तो राजा केवल बाहर की प्रजा का पालन भी नहीं करता, वो अप, वो अपने परिवार का भी पालन करता है और वो वास्तव में अपने शरीर की भी केयर कर रहा है। और ये सब क्यों कर रहा है? क्योंकि उसे भगवान ने शक्ति दी है ताकि इस शरीर को, इस प्रजा को भगवान की सेवा में लगाए। बस सिंपल ही है। और इसलिए कह रहे हैं कि पार्थ प्रजा आविता साक्षात इक्ष्वाकुर एवं मानवा, साक्षात इक्ष्वाकु की तरह आ, ये आ, ये बालक बनेगा और ब्राह्मण और बल्कि ब्राह्मणों का आदर करेगा, सत्य संधश्च, और ये सत्य का पालन करेगा। सत्य संधश्च रामो दशरथी यथा, और बल्कि दशरथ पुत्र राम की तरह बनेगा। तो राम, राम के जीवन से क्या मैसेज मिलता है? भगवान राम के जीवन में क्या विशेष था? मर्यादा पुरुषोत्तम। और क्या था भगवान राम के जीवन में? और क्या था? गुरु अर्थे त्यक्त राज्य, ये श्लोक आ रहा है नाइन्थ कैंटो में। गुरु अर्थे, अपने पिता के वचन का पालन करने के लिए उन्होंने अपना, उन्होंने एक्चुअली राज सिंहासन छोड़ दिया और केवल अपना राज्य, केवल अपने राजा बनने का अधिकार नहीं छोड़ा, वो चौदह साल के लिए वनवास ही चले गए। सोच सकते हैं अगर कोई चौदह दिन आपको घर से बाहर निकाल दे, हम तो तलवार लेकर निकल आएँगे। नहीं, उन्होंने उनको पता था कि ये गलत है, उनको पता था कि कैकेयी के द्वारा जो ये आ, मा, आ, क्या मा, मांगा गया, जो ये वर मांगा गया ये गलत है, क्योंकि भगवान राम तो धर्म के प्रतीक थे और भगवान राम अगर राज्य का पालन नहीं करेंगे तो कहीं ना कहीं हानि तो होगी। पर गुरु अर्थे त्यक्त राज्यो, उनको पता था कि मेरे पिता का वचन, क्योंकि वो तो दशरथ कौन थे, वो तो भगवान के भक्ति हैं, क्योंकि उनके पुत्री भगवान पैदा हो गए तो उनसे बड़े भक्त कौन होंगे। तो अपने भक्त का वचन रखने के लिए गुरु अर्थे त्यक्त राज्यो, उन्होंने केवल अपना अधिकार नहीं छोड़ा, और बल्कि उनको ये भी पता था कि ऐसा नहीं कि पीछे से, क्योंकि राम, लक्ष्मण, शत्रुघ्न और भरत, ये सब कौन थे? ये सब भगवान के अवतार ही थे, ये भगवान के विस्तार थे। तो उनको पता था कि पीछे से चलो राज्य तो चलेगा ही चलेगा, बट अपने पिता का वचन उन्होंने झूठा नहीं होने दिया, अपने भक्त का वचन उन्होंने झूठा नहीं होने दिया। और बल्कि एक, एक बल्कि वो I think ऐसा भी नहीं कि वो कैकेयी के खिलाफ उनके मन में कुछ रोष आ गया, वो उस समय भी आदर कर रहे थे कैकेयी का। तो ऐसे जो राजा होते थे तो तब उनके बारे में कहा गया है कि दशरथ पुत्र राम की तरह बनेगा। गुर्व अर्थे तख्त राजो की धर्म एक बार बोल दे तो अपने बारे में सोच ही नहीं रहे, खुद भगवान है, खुद राजा, खुद अगले दिन उनका राज्याभिषेक होना है, और एक बार अपने पिता के कहने पर वो घर से बाहर निकल गए चौदह वर्ष के, सोचा ही नहीं उन्होंने। इसको कहते हैं धर्मनिष्ठ। तो यहाँ पर यही आ रहा है, ही एक्सेप्टेड, इसलिए श्रील प्रभुपाद लिख रहे हैं कि बल्कि अपने विवाह के उपरांत ही एक्सेप्टेड एग्जाइल, उन्होंने अपना वनवास स्वीकार किया। ऐसा नहीं कि उन पे फोर्स किया गया, वो चाहते तो रोक भी सकते थे, पर उन्होंने स्वीकार किया। तो ये वास्तव में धर्मनिष्ठ राजा होते हैं। हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। श्रील प्रभुपाद की जय।